हे गाइस welcome और welcome back to Knotty Stitches. आज की इस design को बनाने के लिए मैंने एक मीटर zigzag printed fabric लिया है और 2.5 मीटर मैंने ये फ्लोरल प्रिंटेड फैब्रिक लिया है। इन दोनों printed fabrics को जोड़कर हम एक सुंदर सी फ्रॉक style Kurti बनाएंगे। तो यहाँ पर मैंने Kurti के योक की कटिंग कर ली है, जिसका बीच वाला हिस्सा मैंने जिगजैग वाले प्रिंटेड फैब्रिक से बनाया है। इसके साइड में मैंने फ्लोरल प्रिंटेड फैब्रिक अटैच किया है और इसकी लंबाई मैंने ली है पंद्रह इंच और बीच वाले हिस्से की चौड़ाई मैंने ली है ग्यारह इंच। ये आप अपनी मेजरमेंट्स के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम साइड वाले दोनों फ्लोरल पैनल्स को सेंटर वाले पैनल के साथ अटैच करेंगे। हमें इस तरीके से दोनों पैनल्स को रखना है कि दोनों पैनल्स की राइट साइड एक दूसरे को फेस करे और इसके ऊपर बिल्कुल थोड़ा थोड़ा दबा के किनारे पर ही सिलाई लगा लेनी है। सिलाई लगाते हुए हमें इस चीज़ का ध्यान रखना है कि ना तो हमें नीचे वाला कपड़ा खींचना है और ना ही ऊपर वाला कपड़ा खींचना है। बिल्कुल हल्के हाथ से अच्छे से सेट करके हमें इस तरह से सिलाई लगा लेनी है कि कपड़े में बिल्कुल भी बल ना पड़े। तो इस तरह से दोनों पैनल्स को अच्छे से अटैच करने के बाद यहाँ पर हम इसकी क्रीज बना लेंगे या फिर प्रेस भी कर सकते हैं आप यहाँ पर। अब हम इसके सेंटर में design बनाएंगे। तो design बनाने के लिए मैंने Kurti के कलर के साथ मैच करता हुआ ये ग्रीन कलर का प्लेन फैब्रिक लिया है, जिसकी लंबाई और चौड़ाई मैंने 2.5 इंच ली है। अब इस तरीके से हम इन स्क्वायर पीसेस को फोल्ड करेंगे और ट्रायंगल्स बनाएंगे और इसकी किनारी पर सिलाई लगा लेंगे। तकरीबन आठ ट्रायंगल्स हमें बनाकर तैयार करने हैं इस design के लिए। तो यहाँ पर ट्रायंगल्स मैंने बना लिए हैं और अब ये बॉर्डर मैंने Kurti के कपड़े में से ही काटा है और इसको मैंने साइड से फोल्ड कर लिया है। अब इसके किनारे पर हमें एक लेस लगानी है। ये लेस मैंने Kurti के कलर के साथ मैच करके ही ली है। यहाँ पर आप कोई भी लेस ले सकते हैं जो भी आपके पास अवेलेबल हो, या फिर आप कपड़े की प्लेन पट्टी भी यहाँ पर लगा सकते हैं। तो इस तरीके से मैंने बॉर्डर के साथ लेस को अटैच कर दिया है और अब हम यहाँ पर गले की लंबाई का निशान लगा लेंगे। इसके सेंटर में भी मैंने क्रीज बना ली है, आप चाहें तो चौक से भी निशान लगा सकते हैं। अब हमें ट्रायंगल्स को इस तरीके से रखना है कि ट्रायंगल की नोक बिल्कुल सेंटर क्रीज तक ही आए। इस तरह से ट्रायंगल्स को हमें साथ साथ रखना है और सिलाई लगानी है। और इस चीज़ का हमें ध्यान देना है कि जो ट्रायंगल्स की नोक है वो सेंटर क्रीज से आगे ना जाने पाए। अब बिल्कुल इसी तरह से हम इस क्रीज के दूसरी तरफ भी ट्रायंगल्स को रखेंगे और सिलाई लगा लेंगे। ये ट्रायंगल्स बिल्कुल आमने सामने हमें लगाने हैं। दोनों ट्रायंगल्स की नोक आपस में मिलनी चाहिए इस तरह से।
तो यहाँ पर ट्रायंगल्स को मैंने अच्छे से अटैच कर लिया है और अब हम इसके ऊपर बॉर्डर लगाएंगे। तो ट्रायंगल्स की किनारी को हम इस तरीके से बॉर्डर के नीचे दबा देंगे और यहाँ पर सिलाई लगा देंगे बिल्कुल सफाई के साथ, इस तरह से। अब हम इस बॉर्डर की दूसरी तरफ थोड़ा सा कलर ऐड करेंगे। जिस कलर के मैंने फैब्रिक ट्रायंगल्स यहाँ पर लगाए हैं बिल्कुल उसी कलर की मैंने यहाँ पर बारीक लेस ले ली है। आप बारीक लेस की जगह कपड़े की पाइपिंग भी यहाँ पर लगा सकते हैं, बस आपको थोड़ा सा कलर ऐड करना है इसमें। तो इस तरह से ये लेस मैंने यहाँ पर अटैच कर दी है। अब इस लेस की दूसरी तरफ भी सिलाई लगा लेंगे ताकि ये उठी उठी सी ना रहे। अब बिल्कुल इसी तरह से हम दूसरी तरफ भी बॉर्डर लगा लेंगे। ये देखिए, इस तरह से। यहाँ पर भी हम यही लेस अटैच करेंगे बिल्कुल सफाई से। लेसेस को अटैच करते हुए इस चीज़ का ध्यान रखना है कि जो भी धागा आप यूज़ करें वो बिल्कुल सेम होना चाहिए और लेसेस को कपड़े के ऊपर खींच कर अटैच नहीं करना है, नहीं तो design में बल पड़ जाएंगे। तो यहाँ पर मैंने पैनल का design बना लिया है और अब हम इसके ऊपर गला बनाएंगे। तो यहाँ पर मैंने गोल गला इसके ऊपर बना लिया है और design बनने के बाद आप इसके ऊपर वुडन बटन्स या अपनी पसंद के कोई भी बटन्स लगा सकते हैं इस तरह से। और अब हम इस योक के नीचे अटैच करने के लिए फ्रिल्स बनाएंगे। फ्रिल्स बनाने के लिए मैंने कपड़े की चौड़ाई उतनी ही ली है जितना कि कपड़े का अर्ज था। आप कपड़े की लंबाई अपनी मेजरमेंट्स के हिसाब से ले सकते हैं। तो इस तरीके से बिल्कुल बारीक बारीक चुन्नटें हमें यहाँ पर डालनी है। आप चाहे तो ये चुन्नटें कच्चा टांका करके सुई से भी डाल सकते हैं। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पर चुन्नट डाल दी है और अब हम योक के साथ इसे अटैच करेंगे। तो इस तरह से योक वाले फैब्रिक को हम उल्टा करके फ्रिल्स के ऊपर रखेंगे और इसकी किनारी पर सिलाई लगाएंगे। तकरीबन आधा आधा इंच कपड़ा हम इस तरह से दबा देंगे और बिल्कुल सफाई से सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ पर मैंने इसको सिलकर अच्छे से अटैच कर दिया है, ये देखिए। और इसके साथ ही Kurti के फ्रंट का design हमारा बनकर तैयार हो गया है, आप देख सकते हैं।
Kurti का यही design आप दो printed fabrics की जगह एक प्लेन फैब्रिक और एक printed fabrics का इस्तेमाल करके भी बना सकते हैं। तो अब हम इस Kurti की स्लीव्स का design बनाएंगे। तो स्लीव्स का design बनाने के लिए मैंने यहाँ पर प्लेन ग्रीन कलर के फैब्रिक की एक पट्टी ली है। इसकी चौड़ाई मैंने तीन इंच ली है और इसकी लंबाई आप अपनी बाजू की चौड़ाई के हिसाब से ले सकते हैं। इस पट्टी को मैंने बीच में से फोल्ड कर लिया है और इसके ऊपर मैं वही लेस लगा रही हूँ जो मैंने गले पर भी लगाई थी। तो इस तरीके से लेस को हमें लगाना है कि नीचे से थोड़ा सा प्लेन फैब्रिक हमें नज़र आता रहे।
तो इसकी किनारे पर मैंने सिलाई लगा ली है और अब हम इस तरह से यहाँ पर भी सिलाई लगा लेंगे। अब हम Kurti के प्रिंटेड फैब्रिक में से एक पट्टी लेंगे। इस पट्टी की चौड़ाई हमें छः इंच लेनी है और इसे हमें बीच में से फोल्ड कर लेना है इस तरह से। अब इसकी किनारी पर हमें अपनी लेस वाली पट्टी को रखना है और इसके ऊपर सिलाई लगानी है। बहुत ही सिंपल और बेसिक सा हमारा ये design है, लेकिन बनने के बाद बहुत ही सुंदर लगेगा। तो इस तरह से पट्टी को अटैच करने के बाद हम इसे सीधा करेंगे और यहाँ पर एक टॉप स्टिच लगाएंगे इस तरह से। और अब हम इस किनारे पर एक डबल एजिंग वाली लेस लेंगे। ये लेस भी मैंने Kurti के प्रिंट के साथ मैच करके ली है। इस तरह की जालीदार लेसेस बहुत अलग-अलग कलर्स और पैटर्न्स में बहुत इजीली मिल जाती हैं। तो यहाँ पर बॉर्डर हमारा ये बनकर तैयार हो गया है और अब हम इस बॉर्डर को बाजू के साथ अटैच करेंगे। तो बाजू को मैंने आगे से थोड़ा फोल्ड करके एक कच्ची सिलाई लगा ली है और अब हम इस तरह से बॉर्डर को बाजू के आगे अटैच कर लेंगे। अब इस बॉर्डर के ऊपर मैं बारीक वाली ग्रीन लेस भी अटैच कर लूँगी, जो कि मैंने Kurti के गले पर भी अटैच की थी। तो इस तरह से ये ग्रीन लेस अटैच करने के बाद design में थोड़ी ब्राइटनेस आ गई है और एक सुंदर सा कलर ऐड हो गया है। तो यहाँ पर स्लीव्स का हमारा ये design बनकर तैयार हो गया है और अब हम इसके ऊपर फिटिंग वाली सिलाई भी लगा लेंगे। यहाँ पर मैं स्लीव्स की सिंपल शेप बना रही हूँ। आप चाहें तो ये design बेल स्लीव्स के ऊपर भी बना सकते हैं या फिर आप इस design के साथ Kurti की बाजू थोड़ी सी खुली भी रख सकते हैं। तो इसके साथ ही स्लीव्स का हमारा ये design भी बनकर तैयार हो गया है। तो गाइज़ आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल आइकन है उसे दबाना ना भूलें ताकि आपको मेरे वीडियोस के रेगुलर अपडेट्स मिल सकें। साथ ही आप मुझे Facebook और Instagram पर भी ज़रूर फॉलो कर लीजिएगा, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। तो guys thank you so much for watching. Bye bye.